मेरा नाम है एरिक और मैं हूँ erina film institute का को फाउंडर। चाहते तो वीडियो और भी अच्छी बना सकते थे, बट मुझे स्क्रिप्ट राइटिंग करना बिल्कुल पसंद नहीं है। मैं नहीं चाहता कि हम कोई भी स्क्रिप्ट लिखें फिर आपके सामने कोई भी चीज़ को प्रेजेंट करें। मैं चाहता हूँ जैसा मैं अंदर से हूँ वैसी हम वीडियो बनाएं, इसमें कोई भी फैंसी चीज़ें ना हो, मैं दिल की बात आप तक रख पाऊँ। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ मैं कौन हूँ, erina film institute का लक्ष्य क्या है और आप इस कोर्स में क्या सीखने वाले हो, इस कोर्स की क्या टाइमिंग होगी और आपको ये कोर्स एक्चुअली में करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इसके बारे में आज सारी इन्फॉर्मेशन ले लेंगे। सबसे पहले मेरा नाम है एरिक और मैं erina film institute का को फाउंडर हूँ। इसको स्टार्ट करने से पहले मैं erina film स्टूडियोज़ को ऑपरेट कर रहा था, जो मेरा पोस्ट प्रोडक्शन हाउस है, जिसमें हम video editing और color grading की सर्विस देते हैं। ये erina film institute को स्टार्ट करने की मुझे ज़रूरत ही क्या पड़ी? क्या जो मैं काम कर रहा था उसमें मुझे पैसे की कमी आ रही थी? The answer is no. क्या मुझे कुछ और ज़रूरत थी? The answer is no. मैं बहुत अच्छा खासा कमा रहा था, मुझे कोई भी और बिजनेस स्टार्ट करने की ज़रूरत नहीं थी। प्रॉब्लम कहाँ से शुरू होती है? institute बहुत है यहाँ पे। हम स्कूल में जितना भी पढ़ते थे और रियल लाइफ में जीते थे, तब बहुत ज़मीन आसमान का अंतर होता था। स्टूडेंट हमारे पास कोर्स करने के बाद दोबारा स्टूडियो में काम करने के लिए आता था, उसको वो चीज़ें मालूम ही नहीं होती थी जो एक्चुअली में रियल में काम आती हैं। जो सॉफ्टवेयर होता है वो कोई भी पढ़ लेता है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है रियल लाइफ में ज़िंदगी के साथ चलना। सॉफ्टवेयर कोई भी पढ़ा सकता है, कोई भी सीख सकता है। बहुत सारी फीस देने के बाद भी बच्चों को कुछ काम का सीखने को नहीं मिलता था। इसीलिए हम इस मार्केट में आए और हमने erina film स्टूडियोज़ के साथ साथ erina film institute को भी शुरू किया। तो ये थी छोटी सी जर्नी और इसमें मेरा आठ साल का एक्सपीरियंस है और जितने ब्रांड्स के साथ हमने काम किया, मैं थोड़ा सा एक दो मिनट और लेके मैं सारी चीज़ें आपको क्लियर कर दूंगा। ये बेसिकली मेरी फ़ोटो है, मैं वीडियो बनाना पसंद नहीं करता हूँ, ठीक है, बट ये मेरी फ़ोटो है और धीरे धीरे आपको जो सारी चीज़ें मेरे बारे में पता चलनी शुरू हो जाएंगी। अभी मैं आपको बताता हूँ, ये हमारी वेबसाइट है। जैसे ही आप विजिट करेंगे erina film institute dot com के अंदर जाके, तो यहाँ पे आपको नीचे जाने के बाद masterclass roadmap दिखेगा, जिसमें हम आपको बताएंगे आप कौन सा सॉफ्टवेयर सीख रहे हैं, कौन-कौन से सॉफ्टवेयर हैं, पूरे कोर्स में क्या-क्या होगा और कोर्स करने के बाद आपको क्या-क्या चीज़ें हमारी तरफ से मिलेंगी, ब्रांड के पार्टनर कौन-कौन से होंगे। हम अभी आ जाते हैं मेरे काम के ऊपर। मेरी जो जर्नी शुरू होती है वो अराउंड यहाँ से शुरू होती है दो हज़ार सतारह और अठारह से। एक्चुअली में मैं प्रोफेशनल काम करना शुरू किया था। शायद आज की डेट में मैं इन कामों को देखता हूँ, मुझे काम ये अच्छा ना लगे, बट ये क्यों चूज़ किया गया है इन गानों को, इसलिए चूज़ किया गया है कि हम आपको बता पाएँ कि बहुत सारे हिट गाने हम ऑलरेडी दे चुके हैं बहुत टाइम पहले भी। आज हम इस काम को देखते हैं, मुझे अपना काम फीका लगता है। ऑब्वियस बात है कि अगर आप भी काम करते हो, अगर आप दो साल पहले के काम को देखते हो तो आज आपको वो फीका लगना शुरू हो जाता है। सेम हमारे साथ भी है, बट आपको कुछ गाने ऐसे बता रहा हूँ जो मैंने किए हुए हैं 2018-17 की जर्नी में और बहुत हिट रहे हैं। जैसे कि आपने फेमस सिंगर इसका नाम सुना होगा, करण औजला। अल्कोहल टू गाना आया था 2018 में और ये एडिटर इसका मैं रह चुका हूँ, आप गाना सुन सकते हैं। आपने ये भी गाना सुना होगा। फिर उसके बाद अगर आपने पंजाबी गाने सुने होंगे तो फिर आपको इसके बारे में ज़रूर पता होगा। स्निच गाना आया था करण औजला और एली मंगड़ का, 2017 का टाइम था, स्निच गाना आया था। तो यहाँ पे भी आप जाके देख सकते हैं, एडिटर Eric Paul, आप इसको प्ले कर देते हैं एक सेकंड के लिए।
ਅੱਖ ਖੜੀ ਖਾ ਕੇ ਫੀਮ ਮੁੰਡੇ ਟੌਪ ਦੇ ਆ ਫੈਨ ਤੇਰੇ ਐਲੀ ਯਾਰ ਦੇ ਮਾਰਦੇ ਨੀ ਠਾਰ ਪੂਰਾ ਡੌਲਿਆਂ ਦਾ ਕਹਿਰ ਕਿਹੜਾ ਪਾਊ ਦੱਸ ਵੈਰ ਕੰਮ ਟਿੱਚ ਕਰਦੇ ਨਾਰਾ ਤੋਂ ਪਰਹੇਜ਼ ਬਸ ਕਰਦਾ ਕਰੇਜ਼ ਯਾਰ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਸਨਿਚ ਕਰਦੇ।
तो ये गाने हो गए 2021 में ये बेसिकली गाना किया। मैं एक्चुअली मैं कमर्शियल ज़्यादा काम करता हूँ, गाने कम करता हूँ। तो ये कुछ गाने हैं, वैसे तो बहुत सारे गाने किए हैं, हम एक पोर्टफोलियो की बात कर रहे हैं जो हिट गए हैं उन पोर्टफोलियोज़ की बात कर रहे हैं। वैसे बहुत सारे गाने क्यों हैं, मतलब गिनने भी मुश्किल हो जाएंगे ऐसे तो। फिर उसके बाद बात करते हैं, चाहे वो आ, हेयर गाना हो, ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ इसके बारे में आपको। फिर आईएमडीबी पे मैं जाता हूँ, आपको बताता हूँ द प्रॉम सीरीज़, फिर उसके बाद यहाँ पे बैटल फ्री लाइफ या ऑल टू वेल ये हो गया, और उसके बाद करण औजला, ये ऑलरेडी आप देख सकते हैं एज अ एडिटर। ये आपको मेरी आईएमडीबी के पेज पे भी मिल जाएगा। ये देखिए, Eric Paul president and CEO Erina film studio, ये हमारे पोस्ट प्रोडक्शन स्टूडियो का नाम है। तो नीचे जाके ये सारी इन्फॉर्मेशन भी मेरे बारे में पढ़ सकते हैं। और यहाँ पे मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है, जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये देखिए मेरे इंस्टाग्राम पे पहुँच जाएंगे आप। तो ये तो होगी जेन्युइन बातें। जब भी हम कोई online course करवाते हैं तो लोगों को बिल्कुल ऐसा लगता है, क्योंकि ये अमाउंट, क्योंकि मैं आपको अभी कॉल कर रहा हूँ तो आपको कैसे ट्रस्ट होगा कि ये जेन्युइन है या ये जेन्युइन नहीं है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं जिससे आप पता कर सकते हो। तो ये बेसिकली हमारा काम है। तो जाके आप देख सकते हो, यहाँ पे गुच्ची की एड्स हो गई। आप नीचे जैसे ही मैं इसको लॉगिन करता हूँ, अभी कुछ लोगों को लगेगा मैं लॉगिन भी करके दिखा देता हूँ। तो जैसे ही हम लॉगिन करते हैं, ये देखिए एडिट प्रोफाइल का आ गया, मतलब ये प्रोफाइल लॉगिन हुई हुई है। जैसे काम देखते हो आप यहाँ का। और मैन फोर्स की ऐड भी कलर ग्रेड बेसिकली हमने की थी। और इसमें आप द प्रॉम सीरीज़ देख सकते हो, ट्वेंटी ट्वेंटी की सीरीज़ थी नेटफ्लिक्स की। और ये सब काम जो है वो हमारे द्वारा किए गए हैं। और लुई वुइटन की एड्स हो गई, गुच्ची की एड्स हो गई, मैं आपको ये क्लियर करता हूँ। और उसके बाद भी आप क्लिक करके यहाँ पे विमियो पे जाके मेरी शोरील को देख सकते हैं। इस ये सारी चीज़ें देखने के बाद आप कोर्स को कर सकते हैं। बट डेफिनेटली जो आज का हमारा सुधार हुआ हुआ है कामों में और जो आप दो साल के पहले के काम को देख रहे हैं उसमें ज़मीन आसमान का अंतर है। और फिर हम ब्रांड्स की बात करते हैं जैसे कि गुच्ची, लुई वुइटन और कंपो मैगी, जैसे कि एक बेसिकली ब्रांड है, ये आपका ब्रांड है बैग्स का, इटली का ब्रांड है, उसकी बेसिकली ऐड थी। ये भी हमने कलर ग्रेड की हुई है, तो मैं प्ले करके दिखा देता हूँ आपको इसके कलर्स। तो ये सारी चीज़ें। फिर उसके बाद अगर मैं आपको ये बताता हूँ, इटोरो कंपनी की ऐड थी क्रिप्टो करेंसी की, तो आप यहाँ पे भी देख सकते हैं। तो ये तो रह गई बेसिकली मेरे काम की बात, हमने जो जो काम किया वो आपको बता दिया। और अभी मैं आपको बताता हूँ कि कोर्स की टाइमिंग क्या होने वाली है। सबसे पहली बात, आप कोर्स करोगे कैसे, हम आपको ये सारी चीज़ें आप तक डिलीवर करेंगे। सबसे पहले क्या होता है मैं आपको क्लियर करता हूँ। यहाँ पे एक जूम एप्लीकेशन होती है, ठीक है। जूम एप्लीकेशन के ऊपर क्या होता है, हमारे यहाँ पे कोई भी रिकॉर्डेड क्लास नहीं रहती, सबसे पहली बात तो। और दूसरी चीज़, हमारे यहाँ पे erina film institute के जितने भी अकाउंट्स हैं वो सारे लाइसेंस हैं। मतलब जूम एप्लीकेशन पे कोई भी आपको टीचर पढ़ाता है उसकी क्लास जो है 45 मिनट्स में बंद हो जाती है और आपको दोबारा से ऑपरेट करनी पड़ती है। यहाँ पे बिल्कुल भी ऐसा नहीं होगा, ये कंटिन्यू क्लासेस चलेंगी, आप देख भी सकते हैं। erina film institute जो अकाउंट है वो लाइसेंस है हमारे पास जूम का भी, तो इससे क्या होता है कि कंटिन्यूटी हमारी बनी रहती है। मतलब हमें बार बार 45 मिनट्स के बाद हमारी जितनी भी क्लास है उसको बंद नहीं करना पड़ता, ये कंटिन्यू रहती है। अभी आप ऐसा समझिए कि आप हमारे institute में आके कोर्स को कर रहे हैं। हम आपको क्यों प्रेफर नहीं करते हैं आप हमारे institute में आए? जितनी हमारी institute में कोर्स की वैल्यू नहीं होगी उससे ज़्यादा आप हमारे institute में आकर रहेंगे चार से पाँच महीने के लिए, आपका खर्चा हो जाएगा। तो इसको इस तरीके से बनाया गया है ताकि आप कहीं भी बैठ के आराम से कर पाओ कोर्स को और आपको कोई भी तकलीफ ना हो। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या होती है, आप हमारे पास आके कोर्स को कर रहे हो, कैसे होता है, आप हमारे पास आ रहे हो, मेरे साथ बैठ रहे हो, क्लास ले रहे हो, यही होता है। यहाँ पे हम जब भी न्यू मीटिंग करते हैं, इस मीटिंग के अंदर ये देखिए, मैं यहाँ पे स्क्रीन शेयर करता हूँ और हमारी वीडियो भी दिखाई देती है। इस वीडियो के दौरान आपको ये ओवरऑल जो स्क्रीन है वो मेरी पूरी दिखती है और जैसे जैसे हम आपको पढ़ाते जाते हैं हमारी आवाज़ और हमारी वीडियो आप तक पहुंचती जाती है और आपके जो डाउट्स होते हैं वो हमें आप पूछ सकते हैं। फिर दूसरी साइड पे अगर आप काम कर लेते हो और आपको वो हमें दिखाना तो आप हमें स्क्रीन शेयर कर देते हो जूम पे। तो ये जितनी भी, जिसको भी टेक्निकल नॉलेज नहीं है, हमारे यहाँ पे टेक्निकल डिपार्टमेंट अलग है। जब भी कोई प्रॉब्लम आती है वो सॉल्व करने के लिए आपकी, आपको तैयार रहता है। आपको जूम इंस्टॉल करनी है, आपको कुछ चेंजेस करने हैं, वो सारी चीज़ें हमारी तरफ से किए जाएंगे, ठीक है। तो आपको, आपको एक परसेंट भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो जो कोर्स होता है बेसिकली final cut pro, जो, जिसमें हम video editing सीखते हैं, color grading सीखते हैं, साउंड डिज़ाइन सीखते हैं, उसको हम पूरा देते हैं एक मंथ। तो ये आपका एक मंथ का कोर्स है। और दूसरी साइड पे कोर्स है आपका davinci resolve का, जो कि आपका कोर्स है चार से पाँच महीने का। ओवरऑल हम अगर बात करें तो पाँच से छः महीने का कोर्स आपका रहता है, जिसमें आपकी रोज की दो घंटे की क्लास होती है। रोज आप दो घंटे के लिए पढ़ते हो। टाइम आप कोई सा भी चूज़ कर सकते हो। हमारे यहाँ से सुबह बारह बजे से लेके रात के दस बजे तक क्लास चलती है। आप कोई सा भी टाइम चूज़ कर सकते हो। उसके बाद मंडे से लेके सैटरडे तक क्लास होती है, संडे आपका ऑफ रहता है। और ऐसे ही आपका कोर्स जो है चार से पाँच महीना चलता है। और जैसे ही आप davinci resolve के color grading पार्ट में पहुंचते हो तो आपकी क्लास को थोड़ा सा धीरे भी कर दिया जाता है ताकि आप साथ-साथ प्रैक्टिस कर पाओ, क्योंकि उसका कोई मतलब नहीं है कि हम आपको पढ़ा रहे हैं और आपको प्रैक्टिस करने का टाइम नहीं मिल रहा और क्लास आगे बढ़ती जा रही है। तो हम एक एक दिन का गैप ले लेते हैं ताकि आप प्रैक्टिस कर पाओ। एक दिन हम जब गैप लेते हैं तो आप प्रैक्टिस करते हैं, फिर अगले दिन क्लास लेते हैं। तो वहाँ पे हम स्पीड को स्लो कर देते हैं आपके बोलने पे। बाकी आपको जैसा कंफर्टेबल रहता है वैसे आप कर सकते हैं। फिर आ जाती है बात कि जैसे आप क्लास लगा लेते हो, सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आती है कि आप क्लास के बाद कुछ भूल जाते हो, तो उसको कैसे ग्रैब करना है। हमने सबसे पहला मेथड निकाला है जूम की लाइव वीडियो रिकॉर्डिंग्स। जितनी भी क्लास लगाते हैं वो रिकॉर्ड हो जाती है। जैसे ही आप क्लास को ख़त्म करते हैं, आपके व्हाट्सएप के ऊपर आपको एक लिंक मिलता है, जिसके ऊपर आप क्लिक करने के बाद आप उस क्लास को देख भी सकते हो और डाउनलोड भी कर सकते हो। मैं आपको शो कर देता हूँ कैसी होती हैं ये क्लासेस। ये देखिए, मैं इसको बंद करता हूँ और ये मेरी गूगल ड्राइव है। तो गूगल ड्राइव भी हमारी पेड रहती है, इसमें भी कोई प्रॉब्लम आने वाली बात नहीं है, हमारे पास बहुत ज़्यादा एक्सेस होता है। तो माई ड्राइव के ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे देखिए लाइव क्लासेस पे मैं अभी जाता हूँ। अभी बेसिकली जैसे ये क्लासेस होती हैं, रोज़ की क्लासेस अपलोड होती रहती हैं। जैसे color grading की अभी सिक्स्थ क्लास चल रही है तो ये अपलोड हो गई। अभी एफसीपी का बैच चला था तो ये अपलोड हो गया। तो ये सारी चीज़ें आप जाके देख भी सकते हो, डाउनलोड भी कर सकते हो, और जब आपका कोर्स ख़त्म हो जाएगा तो भी आप इसको देख पाओगे क्योंकि ये लाइफ टाइम एक्सेस है। उसके बाद भी अगर आपको प्रॉब्लम आती है, वीडियो देखने के बाद भी आपका कोई डाउट रह जाता है, तो आपको हमें कॉल करनी है, सोल्यूशन आपको साथ के साथ मिल जाएगा। अगर बहुत ज़्यादा रात हो चुकी है और आप कॉल नहीं कर पा रहे हो तो फिर क्या होता है कि अगले दिन की जो क्लास होती है, जो अगले दिन की क्लास होती है, हम उसमें आधा घंटा पहले बोल देते हैं कि अगर आपका डाउट है तो आप पहले आ जाओ, आपके वो डाउट्स अगले दिन के कोर्स में क्लियर कर दिए जाते हैं। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें चलती हैं, आपको एक परसेंट भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। ये मैं आपसे दिल से वादा कर रहा हूँ। मैं आप यहाँ पे सच में बता रहा हूँ, मैं कोर्स बेचने नहीं आया हूँ, मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करने आया हूँ। यहाँ बिल्कुल हम कोर्स बेचने नहीं आए और ना ही हमें ज़रूरत है। जो लोग यहाँ पे प्रैक्टिस नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ कोर्स खरीद लेंगे और प्रैक्टिस नहीं करेंगे, तो उनके लिए ये कोर्स बना ही नहीं है। मैं आपको निवेदन करता हूँ कि आप कोई और कोर्स को ढूंढें, और मैं आपको गारंटी देता हूँ बिना प्रैक्टिस से आप कहीं से भी कोर्स कर लीजिए, आप कभी भी कभी भी colorist या वीडियो एडिटर अच्छे नहीं बन सकते हैं, क्योंकि दुनिया पे ऐसा कोई कोर्स नहीं है जिसको करने के बाद आप ग्रेट हो जाएं। आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, आपको टाइम देना पड़ेगा, अभ्यास करना पड़ेगा। जैसे जैसे उसका अभ्यास बढ़ता जाएगा, टाइम बढ़ता जाएगा, उन चीज़ों में आप माहिर होते जाएंगे। अभी हम बात करते हैं कोर्स में क्या-क्या सीखने को मिलेगा। सबसे पहले बात करते हैं final cut pro की। final cut pro में देखिए सबसे बड़ी बात क्या होती है, मैंने आपको ऑलरेडी बताया, जितने भी हमारे पास स्टूडेंट्स आते हैं वो सिर्फ सॉफ्टवेयर सीख के आते हैं, पर यहाँ पे video editing ये नहीं होता आप कोई भी शॉट निकाल के टाइमलाइन पे रखो और उसको रेंडर करके भेज दो क्लाइंट को, ऐसा तो कभी भी नहीं होता। आपको सारी चीज़ों की नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि डायरेक्टर के दिमाग में जो चल रहा है एडिटर को उसको स्क्रीन पे दिखाना होता है। वो तब हो पाता है अगर आपकी स्टोरी जो है वो अच्छे तरीके से आप प्रेजेंट कर सकते हो। तो यहाँ पे कैसे सीखते हैं, यहाँ पे हम डेटा का मैनेजमेंट सीखते हैं। सबसे पहले बात, मान लो आपका एक क्लाइंट है, वो सात दिन का डेटा शूट कर रहा है और आपके पास ऐसे ढेर सारे क्लाइंट्स हैं।
फॉर एग्जांपल आपके आपके पास एक डायरेक्टर आके बैठ गया, उसने बोला कि मेरे डे वन के शूट में जाके आपको ये शॉट ढूंढना है, तो आपको ढूंढने में इतना टाइम लग रहा है, तो ये सबसे बड़ी गड़बड़ हो जाती है। सबसे पहले हम सीखेंगे डेटा मैनेजमेंट, और जो भी आप अच्छे शॉट्स निकाल लेते हो एडिट में लगाने भूल जाते हो, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है और हर वीडियो एडिटर के साथ होती है। ये कोई बड़ी बात नहीं होती, पर जिस मेथड का हम बताने वाले हैं आप कभी भी अच्छी क्लिप्स को लगाने के लिए भूलेंगे नहीं, ये मैं आपसे वादा कर रहा हूँ। तो सबसे पहले हम सीखते हैं डेटा मैनेजमेंट, उसके बाद हम सीखते हैं द अल्टीमेट गाइड, जिसमें हम आपको बताएंगे शॉर्ट साइजेस क्या होते हैं, कैमरा फ्रेमिंग क्या होती है, क्योंकि शॉट अच्छे तभी लगा पाओगे ना जब आपको नॉलेज होगी। यहाँ पे क्या होता है, आपको दस एंगल से शॉट मिलते हैं, आप आप यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हो कि शॉट लगाना कौन सा है। अगर आपको इनकी नॉलेज होगी क्यों कब किस शॉट का यूज़ करना है, तभी आप अच्छे शॉट्स निकाल पाओगे ना। तो यहाँ पे आपको शॉट साइजेस क्या होते हैं, कैमरा फ्रेमिंग क्या होती है, कैमरा एंगल्स क्या होते हैं, कैमरा गेट्स क्या होते हैं, कौन कौन से गेट्स यूज़ किए जाते हैं, कौन कौन सी कैमरा मूवमेंट्स होती हैं, कैमरा लेंसेज क्या होते हैं, फ्रेम रेट्स क्या होते हैं, एसेंशियल film टेक्निक्स क्या होती हैं जिसके थ्रू हम एडिटिंग जो है वो सीखते हैं। एडिटिंग के कट्स, जैसे कि आपने बेसिक सुना होगा J and L cut, jump cut, hard cut, ये सारे कट्स होते हैं, ये टेक्निक्स होती हैं। मैंने आपको ऑलरेडी बताया एडिटिंग इज अ टेक्निक, ये सारी टेक्निक्स के बेस पे ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे सीखेंगे। फिर आ जाता है सॉफ्टवेयर को पूरा सीखने का टाइम, जैसे कि इंपोर्ट कैसे करना है, ठीक है। अगर आप रेड के ऊपर काम करते हो तो रेड की फाइल्स को कैसे इंपोर्ट करना है, उसके वर्क फ्लो प्लगइन कौन कौन से होंगे अगर रेड कैमरा के साथ काम करते हो, ये सारी चीज़ें आपको कोई नहीं सिखाएगा, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे सीखने को मिलती हैं। प्लेबैक एंड ऑर्गेनाइज मीडिया पे आप सारा डेटा ऑर्गेनाइज करना, प्लेबैक करने की जितनी टेक्निक्स हैं, वीडियो स्कोप सीखना, वीडियो स्कोप्स के बारे में बताएंगे सा, सारी चीज़ें आपको। फिर उसके बाद अगर आपको मॉनिटर्स और ऐड करने हैं, कैसे ऐड करने हैं, डेटा कैसे मैनेज करना है, प्रोजेक्ट कैसे बनाना है, ये सारी चीज़ें प्लेबैक और ऑर्गेनाइज मीडिया के अंदर आ जाती हैं। फिर उसके बाद एडिटिंग की टेक्निक सीखेंगे, एडिटिंग की जितनी टेक्निक्स होगी, टूल्स होंगी, सारी चीज़ें सीखेंगे। मास्किंग सीखेंगे, की फ्रेम लगाने सीखेंगे, कंपोजिटिंग सीखेंगे, जो आपकी शेकी फुटेज होती है, जैसे कि कैमरा हिलती हुई फुटेज आपके पास आ गई, शेकी फुटेज आ गई, उसको कैसे हैंडल करना है, कलर करेक्शन की टेक्निक सीखेंगे, टाइटल कैसे बनाने हैं वो सीखेंगे, स्लो मोशन लिप सिंक कैसे शूट करना है वो सीखेंगे, क्योंकि हम स्लो मोशन शूट तो कर लेते हैं, वो तो सबको आता है, पर जब लिप सिंक करने की बारी आ जाती है, जैसे हम बोलते हैं कुछ, उसको स्लो मोशन में मैच करना, उसको बोला जाता है स्लो मोशन लिप सिंक। ये कैसे शूट करना है और एडिट कैसे करना है, ये सारी चीज़ें सीखेंगे।
पूरा कंप्लीट म्यूजिक वीडियो एडिट करना सीखेंगे और ये प्रोजेक्ट भी हम सीखेंगे जिसमें शोल्डर कमिंग बैक एक प्रोजेक्ट है बेसिकली, इसको पूरा एडिट करेंगे पूरी म्यूजिक वीडियो को आपकी क्लास में, और फिर बाद में आप एडिट करोगे। जितना भी हम आपको प्रैक्टिस करवाएंगे उसमें जितना भी डेटा आपको नीड होगा वो सारा हमारी तरफ से दिया जाएगा। जैसे कि ये शोल्डर कमिंग होम जो है एक म्यूज़िक वीडियो है, तो ये म्यूज़िक वीडियो का सारा डेटा आपको गूगल ड्राइव के द्वारा शेयर किया जाएगा और आप इसको डाउनलोड करेंगे। जैसे जैसे हम काम करेंगे वैसे वैसे आप इस स्टेप्स को फॉलो करके हमारे साथ ये सारी चीज़ें करेंगे। डन। उसके बाद हम इफ़ेक्ट्स लगाने सीखेंगे, ट्रांजिशन लगाने सीखेंगे, उसके बाद मास्किंग करनी, कॉपी इफेक्ट्स कैसे करने हैं, ऑन ऑन स्क्रीन कंट्रोल्स जो है final cut pro के, वो सारी चीज़ें सीखेंगे। साउंड डिज़ाइन क्या होता है, फॉली इफेक्ट्स क्या होता है, ये सारी चीज़ें सीखेंगे। जितना भी साउंड डिज़ाइनिंग का काम है वो सारी चीज़ें इसमें आ जाती हैं। रिकॉर्ड कैसे करना है वोकल्स को, म्यूज़िक कैसे बनाना है, अच्छी वेबसाइट कौन कौन सी है जिससे आप अच्छा म्यूज़िक ढूंढ सकते हो, वो सारी चीज़ें इसमें सीखेंगे। फिर आ जाता है मल्टी कैम एडिटिंग। जैसे आप लाइव कॉन्सर्ट्स देखते हैं, क्रिकेट का इवेंट देखते हैं, उसमें एक ही टाइम पे पाँच से दस कैमरा लगे होते हैं, ठीक है, उसको कैसे एडिट करना है, वैसा अगर आपके पास कोई इवेंट आ जाता है तो आप इस मल्टी कैम मेथड्स से आप बहुत सारी चीज़ों को ईजी कर सकते हैं। मतलब एक काम जो आपका एक दिन ले रहा है उसको आप दो से ढाई घंटों में कर सकते हैं, मैं सच बता रहा हूँ ये ट्रिक से। उसके बाद आपको वर्क स्मार्ट कैसे करना है, कुछ आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बताई जाएंगी, जैसे कि आप ग्रीन स्क्रीन का यूज़ करते होंगे बैकग्राउंड को कट करने के लिए। अगर आप बिना ग्रीन स्क्रीन लगाए किसी भी बैकग्राउंड को कट करना चाहते हो तो उसको बोला जाता है रोटोस्कोपिंग। तो रोटोस्कोपिंग में लगता है बहुत ज़्यादा टाइम, बट हमारे पास ऐसे टूल्स होते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से हम ये सारी चीज़ों को बहुत ही सेकंड्स में बना देते हैं। कुछ महीनों का काम हम कुछ सेकंड्स में कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें हम सीखेंगे। प्रोडक्टिविटी ऐप कौन सी होते हैं, डेटा बैकअप कैसे करना है, डेटा मैनेज कैसे करना है, मैनेजमेंट में इशू कौन कौन से आते हैं, प्रेफरेंसेस, कीबोर्ड शॉर्टकट, सारी चीज़ें हम इसमें सीखेंगे। फिर आ जाते हैं बिजनेस बनाना। बिजनेस को कैसे बनाना है, ग्रो कैसे करना है, क्लाइंट्स कहाँ पे मिलेंगे, स्ट्रेटजीज क्या क्या होनी चाहिए, क्लाइंट्स के साथ काम कैसे करना है, डील क्लोज कैसे करनी है। क्योंकि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको ये नहीं मिलेगा कि कोर्स खरीद लीजिए उसके बाद हमारा काम खत्म, ये नहीं होता, क्योंकि आपने जो पैसा लगाया उसको भी तो निकालना है। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि erina film institute में जो आपको सीखने को मिलेगा वो पूरे प्लानट पे आपको कहीं सीखने को नहीं मिलेगा। फिर हम यहाँ पे कोलैबोरेशन टूल्स के बारे में सीखते हैं, क्योंकि हम क्या करते हैं जब भी क्लाइंट्स के साथ काम करते हैं या तो हम उसको गूगल ड्राइव पे डाल देते हैं या हम उसको ईमेल कर देते हैं। ये राइट मेथड्स नहीं है। हम एक्चुअली में कोलैबोरेशन प्लेटफॉर्म के बारे में सीखेंगे जो कि बिल्कुल फ्री है, आपको सारी चीज़ें बताई जाएंगी।
फ्रीलांस वेबसाइट के बारे में बताया जाएगा और एक्चुअली में मेरे जो ब्रांड्स के साथ कनेक्ट हैं वो भी आपको दिए जाएंगे, क्योंकि मेरे पास बहुत सारी ब्रांड्स की लिस्ट है। और अगर वो आपको काम देते हैं तो इंटरनेशनल पेमेंट्स पे बहुत ज़्यादा आपको टैक्स देना पड़ता है, उसको कैसे resolve करना है, बिजनेस की स्ट्रेटजीज कौन सी हैं, जो बेसिकली एक फेसबुक कम्युनिटी होगी। ये प्राइवेट है बिल्कुल, जितने भी कोर्स लेंगे सिर्फ उनको ऐड किया जाएगा। जब भी आप काम डालेंगे तो आपको हर कोई आपके काम के ऊपर एक अच्छा रिवर्ट बैक करेगा और बहुत पॉजिटिव रिवर्ट बैक होंगे, क्योंकि ये कोर्स थोड़ा सा ऐसा बोल सकते हैं कि हर कोई इस कोर्स में नहीं आने वाला, यहाँ पे बहुत सीरियस लोग आने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको डायरेक्टर्स मिलेंगे, film मेकर्स मिलेंगे, सब अच्छा काम करने वाले स्टूडियो ऑनर्स मिलेंगे, कोई भी आपको ऐसे नहीं मिलेगा, सब प्रोफेशनल लोग होंगे तो सब आपसे अच्छे से बात करेंगे, आपके काम के ऊपर अच्छा एक रिव्यू देंगे, पॉजिटिव रिव्यू देंगे। अगर उसमें कोई भी चेंजेस होंगे तो वो भी आपको बताएंगे और साथ में मैं भी आपको इसमें सपोर्ट किया करूँगा। ये मैंने आपको बताया final cut pro के बारे में। अभी मैं बता रहा हूँ आपको davinci resolve के बारे में। davinci resolve में हम शुरू कैसे करते हैं, यहाँ से शुरू करते हैं, डेटाबेस कैसे बनता है, प्रोजेक्ट कैसे बनते हैं, ये सारी चीज़ें सीखते हैं। अभी हम davinci resolve में color grading पढ़ा रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ आपको color grading पढ़ाई जाएगी, क्योंकि at the end of the day आप एडिटिंग भी उसमें कर सकते हैं, आप ग्रेडिंग भी उसमें कर सकते हैं, आप साउंड डिज़ाइन भी उसमें कर सकते हैं, सारी चीज़ें उसमें कर सकते हैं। तो आपको मीडिया मैनेजमेंट के पेज के बारे में पूरी कंप्लीट नॉलेज दी जाएगी। Cut page, edit page, colour page, deliver page, colour management overview, सारी चीज़ें आपको कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप बताई जाएंगी। फिर उसके बाद हर colorist को ये नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि जब हम अच्छा शूट नहीं कर रहे तो अच्छा कलर ग्रेड कैसे करेंगे या कलर करेक्शन कैसे करेंगे। तो रॉ क्या होता है, लॉग क्या होता है, रेक सेवन नाइन क्या होता है, और बहुत सारे कलर स्पेसेस होते हैं, वो सारी चीज़ें हम इसमें सीखेंगे कि क्या होती हैं, कब किस जगह किस पे शूट करना चाहिए। नॉइस और film ग्रेन लोग समझते हैं कि सेम होता है, द आंसर इज़ नो. इसके बारे में नॉलेज लेंगे। डेटा बर्न इन प्रॉक्सी के ऊपर, प्रिंटर लाइट्स क्या होते हैं, full printer lights, half printer light, quarter printer light, media manage कैसे करना है, जैसे कि आप प्रॉक्सी के ऊपर काम करोगे। आप जितनी भी अच्छी मशीन ले लो, हमारी एक्चुअली स्टूडियो में दस से बारह लाख की मशीन है, अगर हम बड़े कैमरास की फुटेज को डायरेक्ट वहाँ पे प्ले करते हैं तो वो भी चौक हो जाता है कई बार। तो उसके लिए एक पूरा कंप्लीट मेथड होता है। सबसे पहले हम प्रॉक्सी बनाते हैं, फिर काम करते हैं, ऐसे होता है, ये कंप्लीट प्रोसेस होता है, पूरी कंप्लीट प्रैक्टिकल नॉलेज होगी ये। उसके बाद अगर आप final cut pro use कर रहे हैं, प्रीमियर यूज़ कर रहे हैं या कोई और सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं, तो आपको अगर एडिटिंग उसमें कर लिया आपने final cut pro या प्रीमियर प्रो में, तो आपको कलर ग्रेड करने के लिए davinci resolve में कैसे आना है और कलर ग्रेड करके वापस कैसे जाना है और कितने उसके मेथड्स हैं, वो सारे मेथड्स आपको क्लियर किए जाएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद davinci resolve जो हमारा होता है ना, वो नोड बेस्ड सॉफ्टवेयर होता है। अभी कोई भी सॉफ्टवेयर ले लो, फोटोशॉप ले लो, उसमें लेयर बेस्ड काम होता है। हम लेयर्स लगाते हैं, ऐसे लेयर्स लगाते जाते हैं। video editing में भी सेम काम होता है, नीचे हम ऑडियो रखते हैं, ऊपर वीडियोस रखते हैं, फिर टाइटल, सारी चीज़ें ऐसे रहती हैं। तो ये लेयर्स हो गई। davinci resolve में नोड बेस्ड काम होता है और नोड बहुत तरीके के होते हैं, जैसे कि serial, layer, parallel, outside, key, share, timeline and master node tree. तो ये सारी नोड ट्री के बारे में आपको नॉलेज मिलेगी, कौन सा नोड क्या काम करता है, कब आपको किस नोड का यूज़ करना चाहिए, और आपको कंपैरिजन करके बताया जाएगा कि आपका फोटोशॉप या फिर video editing का सॉफ्टवेयर ये काम करता है और यहाँ पे ये नोड ये काम करता है। तो कंप्लीट नॉलेज आपको दी जाएगी। फिर आ जाता है कैमरा। कैमरा में देखिए क्या होता है, हर कैमरा मैन्युफैक्चर का कलर साइंस अलग है। जैसे कि आप सोनी पे शूट कर रहे हो तो एस लॉग है, कैनन पे शूट कर रहे हो सी लॉग है, ऐसे ही रेड पे शूट कर रहे हो, रेड कैमरा का शूट कर रहे हो तो लॉग थ्री जी टेन है, एरी का शूट कर रहे हो लॉग सी है, blackmagic का शूट कर रहे हो पॉकेट फोर के है, डी जी आई का शूट कर रहे हो डिफरेंट है। हर कैमरा का कलर साइंस अलग होने की वजह से उस पर जो काम होता है उसकी टेक्निक भी चेंज हो जाती है। जितने भी इंडस्ट्री के मैन्युफैक्चरर्स हैं उनके हमने कैमराज लिए हुए हैं, Red, Alexa, Canon, Panasonic, Blackmagic, Sony, DJI. इन सबके साथ काम करने के, ग्रेड करने के तीन मेथड्स होते हैं। वो हर तीन मेथड्स हम हर कैमरा की फुटेज के साथ अप्लाई करेंगे। किसी कैमरा पे कुछ अच्छा काम करता है, किसी पे बुरा काम करता है, वो सारी चीज़ें हम इसमें सीखेंगे। और जितनी भी आपको फुटेज मिलेगी इन सब कैमरास की, वो हमारी तरफ से दी जाएगी आपको। और जब भी आप किसी भी बड़े कैमरास के ऊपर कलर ग्रेड करोगे या शूट करोगे, आपको तीनों चीज़ों की नॉलेज होगी कि मुझे शूट कैसे करना है, क्योंकि आपको रिजल्ट पता होगा किसका अच्छा आता है। और जब भी आप क्लाइंट्स के साथ काम करोगे आपको टाइम वेस्ट करना नहीं पड़ेगा, आप डायरेक्टली, क्योंकि आपने इन सब बड़े कैमरास के ऊपर काम किया हुआ है, आप डायरेक्टली कॉन्फिडेंट से अपने क्लाइंट के किसी भी प्रोजेक्ट के ऊपर जंप करके उसको हंड्रेड परसेंट अच्छा बना के दे सकते हो, क्योंकि आपने ऑलरेडी काम किया हुआ है। आपका रोज का प्रैक्टिस बड़े कामों के ऊपर होगा। तो यहाँ पे आपकी ये चीज़ भी सॉल्व हो जाती है। फिर सबसे इंपॉर्टेंट हम सीखेंगे कलर करेक्शन, क्योंकि color grading एक हॉट टॉपिक है, सब सीखना चाहते हैं, पर उससे पहले कुछ चीज़ें हैं जो कि सीखनी ज़रूरी हैं, जैसे कलर करेक्शन, शॉर्ट मैचिंग। उससे पहले ये सारी चीज़ों का सीखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप इसको मिस कर देंगे, मैं सच बता रहा हूँ, आप color grading कभी नहीं सीखोगे, क्योंकि ये शुरुआत है। कभी भी ऐसा हुआ है आप स्कूल में जाते हो, एबीसी नहीं सीखी और सीधा आप किसी बड़ी क्लास में जंप कर जाते हो, ऐसा कभी नहीं होता। सबसे पहले आप एबीसी सीखते हो, फिर सारी चीज़ें आप आगे की सीखते हो। तो यहाँ पे भी हम पहले एबीसी ही सीख रहे थे। तो यहाँ पे कलर करेक्शन, सब लोगों को ऐसा लगता है कलर करेक्शन और color grading सेम होती है, द आंसर इज नो, बहुत अंतर होता है। तो ये सारी चीज़ें हम सीखेंगे। और क्लाइंट्स बोलते हैं हमारी वीडियो को पॉप कर दीजिए, उसका क्या मतलब होता है, कैसे करना है। और सीखेंगे सबसे इम्पॉर्टेंट स्कोप्स। जैसे आप अनजान शहर में जा रहे हो, गाड़ी ड्राइव कर रहे हो आप, और आपके पास मैप नहीं है, तो आप सही डायरेक्शन पे पहुंच नहीं सकते। ये मैं लिख के बोल रहा हूँ। अगर आपको स्कोप्स पढ़ने नहीं आते ना, आप color grading अच्छी नहीं कर पाओगे, क्योंकि आपको पता ही नहीं आपको जाना क्या है। तो ये रोड मैप है आपका, ये मैप है आपका जो आपको बताएगा आप सही चल रहे हो या गलत चल रहे हो। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे पढ़नी सीखेंगे। प्रॉपर वाइट बैलेंस करना, primaries, log, contrast, RGB curves, ये davinci resolve के टूल्स हैं, क्या इनमें डिफरेंस होता है, ये सारी चीज़ें सीखेंगे। एक्सपोजर करना, जो आप कमर्शियल एड्स में स्किन की टेक्निक्स देखते हैं, बहुत स्मूथ उनकी स्किन्स होती हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पे सीखेंगे। फुटेज को कैसे एनालाइज करना है, और ये सारी कंप्लीट सीरीज़ हैं ह्यूमन बींग्स, जिसमें बहुत सारी फुटेज होंगी, प्रैक्टिस के लिए आपको दिए जाएंगे और साथ-साथ हम भी आपको प्रैक्टिस करवाएंगे और फिर आप उस चीज़ों को करोगे। कलर करेक्शन ह्यूमन बीइंग के शॉट्स पे कैसे करनी है, लैंडस्केप पे कैसे करनी है, अगर आपके पास कोई प्रोडक्ट आ जाता है उसको कैसे आप अच्छा बनाना है आपने, रेक सेवन नाइन फुटेज आ जाती है, ये सारी चीज़ें हम उसमें सीखेंगे। तो ये कंप्लीट सीरीज़ होगी। उसके बाद हम सीखेंगे शॉर्ट मैचिंग। शॉर्ट मैचिंग क्या होता है? जैसे कि आप, आपके पास पांच कैमरास हैं, आपने शूट कर लिया, वो पांच कैमरास के आपने कलर कर दिए, पर एक दूसरे के साथ वो कलर नहीं मिल रहे, अगर मैं आपको सिंपल भाषा में बताऊं। या फिर आपने आज शूट कर लिया और कल सेम शूट करने गए तो वेदर के कारण आपके ये कलर्स मिल नहीं पा रहे, मैच नहीं हो पा रहे, तो आपको जंप दिखता है। जैसे कि आप video editing में गलत बीट के ऊपर शॉट लगा देते हो तो आपको वो जंप दिखता है, वैसे ही गलत ग्रेड करने पर आपको एक शॉट से दूसरे शॉट जाने पर भी जंप दिखता है। तो ये शॉट्स को कैसे कवर करना है, तो ये इन चीज़ों को कैसे सीखना है, इसको बोला जाता है शॉट मैचिंग। शॉट मैचिंग क्या होता है, कौन से ऐसे टूल्स होते हैं जो davinci resolve में आपकी मदद करेंगे, गैलरी स्टिल्स और मीडिया मेमोरीज जो हैं ये भी एक davinci resolve का पार्ट है। Split screen, group clips, local versus remote grade, power grade, remote grading, take notes. और ये ऐसी एड्स हैं बेसिकली जो हमने अपने क्लाइंट्स के लिए किए हैं, वो हम दोबारा यहाँ पे लेके आएंगे। शुरू से आपके लिए वो हम कलर ग्रेड करेंगे और शॉर्ट मैच करके आपको दिखाएंगे, फिर बाद में आपको वो प्रैक्टिस के लिए फुटेज दी जाएगी, आप भी सेम सेम स्टेप्स करोगे, जिससे आपका अभ्यास बहुत ज़्यादा हो जाए और जब भी आप क्लाइंट के साथ काम करो उसकी आउटपुट अच्छी दो। तो यहाँ पे टिंडर एक ऐप है, उसकी हमने कमर्शियल ऐड की थी, तो उसकी ऐड यहाँ पे हम करेंगे। फिटनेस की एक कमर्शियल ऐड करेंगे और मैनफोर्स की कमर्शियल ऐड शुरू से लेके एंड तक ऐड करेंगे। ऐसा नहीं कि आपको एक शॉट कर दिया जाएगा फिर आपको बोला जाएगा कि घर पे जाओ और खुद कर लो, ऐसा नहीं होगा। शुरू से लेके एंड तक पहले हम करेंगे फिर आप करोगे। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे सीखेंगे एडवांस में।
फिर आ जाता है color grading. Color grading क्या होती है, कौन कौन सी ऐसी थ्योरी होती हैं, क्योंकि कलर्स एक कलर को दूसरे कलर्स के साथ मिक्स करके बनते हैं। अभी सिंपल बात करें तो हमें ये सुना होगा R G B, C, C M Y K, cyan, magenta, yellow, काला, या जिसको ब्लैक भी बोल देते हैं। तो ये बाकी के कलर्स कैसे बनते हैं, किसने बनाई है ये थ्योरी, कौन से कलर को कौन से कलर में मिक्स करके कौन सा कलर बनता है, और कलर हारमोनीज के बारे में सीखेंगे कि कितने तरह की कलर हारमोनीज होती हैं, क्योंकि जितने भी हमारे फिल्म्स के कलर बनते हैं, म्यूजिक वीडियोस के कलर बनते हैं, वो कलर हारमोनी से चूज़ किए जाते हैं। जैसे कि कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स, जो कलर्स जैसे आपका ये कलर है उसके ऑपोजिट जो कलर जाएगा उसको बोला जाता है कॉम्प्लीमेंट्री। मोनोक्रोमैटिक, स्क्वायर, ऐसी बहुत सारी कलर हारमोनीज होती हैं जिसके बारे में हम सीखेंगे सारी डिटेल में। फिर हम सीखेंगे कलर टेम्परेचर क्या होता है, कलर टेम्परेचर इंपॉर्टेंट क्या होता है, क्यों होता है, और हम सीखेंगे ये सारी टेक्निक्स इसमें color grading की बताई जाएंगी आपको। फिर उसके बाद हम color grading में लुक बुक बनाना सीखेंगे, क्लाइंट को कैसे लुक बुक प्रेजेंट करनी है जो आपके साथ काम कर रहा है फर्स्ट टाइम, कमर्शियल और म्यूजिक वीडियो की ग्रेडिंग कैसे करनी है, नेसेसिटी टूल कौन कौन से हैं, और ये कंप्लीट जो है आपकी सीरीज़ है, शुरू से लेके एंड तक हम करनी सीखेंगे। एडिडास की लुक्स बनानी, हॉलीडे सीजन में लुक्स बनानी, हॉलीवुड की बहुत सारी लुक्स इसमें होंगी उसको बनाना सीखेंगे। film लुक्स कैसे बनाते हैं, जितनी भी आप हॉलीवुड मूवीज़ देखते हो उसको बोला जाता है film प्रिंट एमुलेशन, उसको बनाना सीखेंगे। प्री वेडिंग की लुक्स कैसे बनानी है वो सीखेंगे। जैसे आप, जैसे क्या होता है कि जितने भी वेडिंग्स होते हैं उसमें बहुत सारे लट्स लगा के हम यूज़ करते हैं, जो कि रॉन्ग मेथड है और ऐसे सिनेमैटिक मूड बना देते हैं जो कि हमारी वेडिंग्स के लिए बिल्कुल गलत होता है। वो कलर बिल्कुल काम नहीं करते, क्योंकि वेडिंग जो है बहुत एक रोमांटिक वाइब है, रोमांटिक फील है, तो वो चीज़ें हमें कलर के थ्रू डिलीवर करनी होती हैं, जो कि बहुत सारे लोग मिस कर जाते हैं। ये सारी चीज़ें हम करेक्ट करेंगे। फिर आ जाता है एडवांस film प्रिंट एमुलेशन, कैसे करना है, क्या होता है, ये सारी चीज़ें सीखेंगे। हिलेशन, टेक्सचर, ग्रेन, ये सारी चीज़ें हम सीखेंगे, क्या होते हैं, क्यों, कब, किस चीज़ का यूज़ करना है। और मेरी तरफ से आपको बहुत सारे ऐसे लट्स भी दिए जाएंगे जो कि एक्चुअली जेन्युइन लट्स होंगे और आपके अच्छे लट्स होंगे जो साइंटिस्ट ने बनाए हुए हैं, जो नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम, ये सब लोगों के साथ काम करते हैं और वो पेड लट्स होते हैं। फिर हम सीखेंगे स्टूडियो सेटअप करना, स्टूडियो सेटअप कैसे करना है, स्टूडियो में सेटअप करने के लिए कौन-कौन सी चीज़ें चाहिए, पैनल्स जो आते हैं वो आपके किस काम आते हैं जिस पे हम ग्रेडिंग करते हैं, ऐसे पैनल्स आते हैं जैसे आपने देखा भी होगा, शायद मैं आपको बता देता हूँ।
ये ऐसे पैनल्स होते हैं, ये क्यों आपके काम आते हैं, कब आपको लेने चाहिए, कौन सा पैनल आपको लेने चाहिए, क्योंकि इसमें भी कैटेगरीज आते हैं। ये सारी चीज़ें हम इसमें सीखेंगे कि कब कौन सा पैनल लेना है, आगे की रिसर्च कैसे आपने नई शुरू करनी है, क्योंकि जब आप कोर्स ख़त्म कर दोगे ऐसा तो है नहीं आपने कुछ नया सीखना नहीं है, क्योंकि सॉफ्टवेयर भी अपने आप को दो महीनों में तीन महीनों में अपडेट कर लेता, तो आप तो किस मिट्टी के बने हुए, सब यहाँ पे आपको अपडेट करना पड़ेगा। जो भी इंसान अपडेट नहीं करता अपने आप को वो ख़त्म होता जाता है मार्केट से। सच बता रहा हूँ, कोड़ा सच है पर जानना ज़रूरी है। डिलीवरी सेटिंग्स क्या होंगी, ग्रेडिंग का कल को आपने स्टूडियो बनाना है उसमें पेंट कौन सी रिक्वायरमेंट है, आ, और प्रोडक्टिविटी ऐप कौन सी है, ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। फिर उसके बाद आपको सर्टिफिकेशन दी जाएगी जो कि हमारे erina film institute की सर्टिफिकेशन होगी, और उसके बाद आपको एक सर्टिफिकेशन दिलवाई जाएगी blackmagic की तरफ से, जिसका आपको एक टेस्ट देना होगा, जिसमें हम आपकी पूरी मदद करेंगे। वो blackmagic का आपको टेस्ट दिलवाएंगे जिसकी कोई कॉस्ट नहीं होगी, ये इंक्लूडेड होगा। वो blackmagic का टेस्ट देने के बाद आपको blackmagic की तरफ से भी सर्टिफिकेशन मिल जाएगा। ये दोनों सर्टिफिकेशन लेके, वैसे तो मैं मानता हूँ कि आपका काम अच्छा होना चाहिए, सर्टिफिकेशन मैटर नहीं करता, मेरा ऐसा मानना है, बट अगर फिर भी आप किसी बड़ी कंपनी में जॉब कर रहे हो तो ये दोनों सर्टिफिकेट दिखा के आपको अच्छी से अच्छी जॉब मिल जाएगी, और साथ में आपका अच्छा काम होना चाहिए, ये भी मैटर करता है। फिर उसके बाद ये हमारे कंटेंट पार्टनर्स हैं जो आपके लिए डेटा को शूट करते हैं, मतलब इनके द्वारा शूट की गई फुटेज को या डेटा को हम आपको प्रैक्टिस के लिए देते हैं। ये कुछ टेस्टिमोनियल्स हैं, मैंने बहुत सारे टेस्टिमोनियल्स यहाँ पे ऐड नहीं करवाए हैं क्योंकि हम चाहते हैं हमारी वेबसाइट जो है बिल्कुल क्लीन रहे। स्टूडेंट्स हमारे यहाँ पे और भी बहुत हैं, ऐसी बात नहीं है कि सिर्फ चार ही स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट और भी बहुत हैं। और ये कुछ फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस हो गए। वैसे तो मैंने आपको हर चीज़ का, आपके हर सवाल का जवाब दे दिया। अभी जो लोग बोलते हैं कि मेरे पास मैक कंप्यूटर नहीं है और उनको final cut pro सीखना है, क्योंकि davinci resolve आपके विंडो में भी चलता है, मैक में भी चलता है। अब वो लोग जिनके पास विंडोज़ नहीं है, सबसे पहली बात तो वो मैक ले सकते हैं, लैपटॉप्स आते हैं वो ले सकते हैं। दूसरी, लैपटॉप नहीं लेना चाहते वो डेस्कटॉप ले सकते हैं। या फिर क्या होती है, हैकिंटोश में क्या होता है, जो आपका नॉर्मल पीसी होता है, जैसे इंटेल बेस का आपका पीसी है, उसके ऊपर आप हैकिंटोश करवा के आप मैक के ऑपरेटिंग सिस्टम को रन कर सकते हो और उसके बाद आप final cut pro को इंस्टॉल कर सकते हो। तो ये मेथड है। अगर आपको इसके बारे में और एडवांस में सीखना है तो हमारी टेक्निकल टीम है, कॉल कर लीजिए या हमें ईमेल कर दीजिए, जैसे भी आपका मन हो। कॉल करने के बाद वो सारी टेक्निकल सर्विस आपको दी जाएगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
पहली बात, पूरे प्लेनेट पे ऐसा कोई कोर्स नहीं सिखा रहा जिसमें ये सारी कंप्लीट नॉलेज आपको सीखने को मिले कि कैमरा कैसे चलाना है, ये सारी कंप्लीट नॉलेज। क्योंकि जब हम शूट अच्छा नहीं करेंगे तो रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा, ये लिख के लीजिए। तो ये सारी चीज़ें ओरिजिनल प्राइस अगर अगर हम बात करते हैं तो ये दो लाख रुपए बनता है। और जितने भी institute, अगर कोई अच्छा institute है वो आपसे पाँच से सात लाख रुपए चार्ज कर रहा है, कोई भी film स्कूल जिसको हम बोलते हैं। पहली बात, वो सारी चीज़ें सिखा नहीं रहा जो हम सिखा रहे हैं। दूसरी बात, अगर आपको ये सारी चीज़ें कोई सिखाता भी है तो कम कम से कम भी पाँच से दस लाख रुपए आपसे लेता है। बट लिमिटेड टाइम ऑफर है, हमने कोर्स को सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ में किया गया है। आप कोर्स की अमाउंट को स्टेप बाय स्टेप में भी दे सकते हो, हर मंथ दे सकते हो, इसकी ईएमआई बन जाती है। आपको पूरी फीस एक टाइम पे देने की ज़रूरत नहीं है, आप थोड़ी थोड़ी करके फ़ीस को दे सकते हो। शुरुआत में आपको एक रजिस्ट्रेशन फ़ीस देनी पड़ती है वन थाउजेंड रुपीज़, क्योंकि अगर आपको कोर्स थोड़ा सा लेट भी करना है तो भी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। जब आप रजिस्ट्रेशन दे देते हैं तो आपकी कोर्स की जो फीस होती है वो सिक्सटी थाउजेंड पे लॉक हो जाती है। कल को कोर्स हमारे ओरिजिनल प्राइस पे जाएगा तो आपको कोर्स का ओरिजिनल प्राइस नहीं देना पड़ेगा, यही अकॉर्डिंग, इसी के अकॉर्डिंगली आपको फीस देनी पड़ेगी। तो रजिस्ट्रेशन ज़रूर करवा लीजिए, ये मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, और जैसे बाकी आपकी मर्ज़ी हो वैसा कर लीजिए। और लिमिटेड टाइम ऑफ़र में आ, जब आप सिक्सटी थाउजेंड की मान लीजिए तीन आ, तीन महीनों में आप इसको कंप्लीट कर सकते हैं, ट्वेंटी ट्वेंटी थाउजेंड हर मंथ हमें दे सकते हैं, या चार महीनों में भी आप कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है, जैसे आपको सही लगे। पर हम आपको हमें बताना होगा वो सारी चीज़ें, आपके लिए वो सारी चीज़ें जो हैं आपके लिए कस्टमाइज़ कर दी जाएंगी, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। सीट आप यहाँ पे भी बुक कर सकते हैं, क्लिक करके फॉर्म फिल कीजिए, सीट बुक कर सकते हैं, या फिर हमारा जो नंबर है seven three four seven five eight six nine eight six, इसके ऊपर कॉल करें और अपनी सीट को बुक कीजिए। हमारी institute की तरफ से आपको एक स्टूडेंट आईडी कार्ड मिलता है। हमारे institute की तरफ से आपको एक आईडी कार्ड मिलेगा जो कि आपकी ईमेल के ऊपर आएगा, जिसमें जिसमें आप कौन सा कोर्स कर रहे हैं वो सारी चीज़ें लिखी होंगी। जैसे यहाँ पे एक स्टूडेंट है हमारे पास योगी, उनका नाम लिखा हुआ है, उनकी आईडी लिखी हुई है, ये उनका बैच कोड आ गया, और ये video editing वो करते हैं। बट एक्चुअली में हमारे पास वो सिर्फ video editing नहीं कर रहे हैं, वो color grading भी सीख रहे हैं साथ में। एक्चुअली बाद में उन्होंने डिसाइड किया कि हमने color grading भी सीखना है, तो यहाँ पे उनका जो आईडी कार्ड है वो video editing, उसमें final cut pro सीख रहे हैं। तो ये आपके रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपकी ईमेल के ऊपर ये सारी चीज़ें शेयर कर दी जाती हैं। और जब भी आप कोर्स ज्वाइन करोगे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, और जब भी आप एंड करोगे कोर्स को उसके बाद भी हम आपको पूरी कोशिश करेंगे कि कल को आपको कोर्स करने के बाद भी अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो हम उसका भी आपको सोल्यूशन दें। हम आपके साथ एज अ फैमिली ट्रीटमेंट करेंगे, कोई भी ऐसा आपको institute वाली कोई भी ऐसी वाइब नहीं आएगी। जैसे हम घर पे फैमिली रहती है वैसे ट्रीट होगा आपके साथ, आज भी और कल भी, यही हमारा वादा है। इस कोर्स में मैंने सारी चीज़ें आपको बता दी हैं। इस कोर्स में जितनी भी सारी चीज़ें आपके क्वेश्चन थे वो सारी चीज़ें मैंने आपको क्लियर कर दी हैं। इसके बाद अगर आपका कोई भी डाउट रहता है आप हमें कॉल कर सकते हैं seven three four seven five eight six nine eight six, या फिर आप हमारी वेबसाइट के ऊपर विजिट करिए W W W dot Erina film institute dot com, जहाँ पे आप जाके और डिटेल में पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो। वैसे ऑलरेडी मैं सारी चीज़ें बता चुका हूँ। और यहाँ पे आपको व्हाट्सएप का आइकन दिखता है, व्हाट्सएप के ऊपर क्लिक करिए, सीधा नंबर के ऊपर पहुँच जाएंगे आप। तो यहाँ पे आप मैसेज कर सकते हैं और उम्मीद करता हूँ आप हमारे साथ जुड़ेंगे। हम भी आपसे वादा करते हैं कि हम आपको दिल से पढ़ाएंगे और जो हमने सीखा है वो आपको सारी चीज़ें यहाँ पे शेयर की जाएंगी।